हर जगह स्वच्छता का ही संदेश छा गया कहीं कोई बूढ़ी मां अपनी बक्रियां बेच कर सवचालय बनाने की मुहिम से जुड़ी किसी ने अपना मंगल सुत्र बेच दिया तो किसी ने सवचालय बनाने के लिए जमीन दान कर दी कहीं किसी रिटायर्ट टीचर ने अपनी पैंशन दान दे दी तो कहीं किसी फोजी ने रिटायर्मेंट के बाद मिले पैसे स्वच्चता के लिए समर्पिद कर दी अगर ये दान किसी मंदीर में दिया होता किसी और समारों में दिया होता तो शायद अख़बारों के हेडलाइन बन जाता और सब्ता भर उसकी चर्चा होती लेकिन देश को पता होना चाहिए कि जिनका जहरा कभी टीवी पे चमका नहीं है जिनका नाम अख़बारों की सुर्खियों पर कभी चपा नहीं है ऐसे लक्षावद ही लोगों ने कुछ न कुछ दान करके जाहे वो समय का दान हो या सब्ति का दान हो इस आंदोलन को एक नई धाकत दी है और ये ये मेरे देश के उस चरीत्र का परीचे करवाता है झाल